प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल एल हिट था बेल आइकन ताकि आप कोई भी वीडियो मिश्ण नहीं हेलो फ्रेंड्स गुड इवनिंग आज हम बनाने जा रहे हैं बाजरे की रोटी जो कि हमारी वीवर्स ने हमें पिछली साल भी बोला था कि आप बाजरे की रोटी बनाओ तो मझे पिछली बार टाइम नहीं लगा सरदी चले गई थी और मैं अब की वार बना रही हूं बाजर गी जहल्म ऊज्गने प्रे प्याइब नहीं नहीं लहा है तो गेवर्स के रहे हम आटा लगा बाजरी की रोटी करते हुआ फ्मानीलान यहां पी दो आटा लेम आल पानी तुर कि अजय के थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मट लगाएंगे है इसमें थोड़ा पानी नहीं डालेंगे बाजरे का आटा हम जितना अच्छे से लगाएंगे उतनी अच्छी हमारी बनेगी तो इसे हम अच्छे से गूतेंगे इन हम इस हतेली से इस तरीके से इस आटे को जितने अच्छे से गूतेंगे रोटी उतनी अच्छी बनेगी तोटेगी भी नहीं क्योंकि अधिक तो रोट तोट जाती है यह हब्यकी पनाते हैं हमारे बाजरे काट़ा लगके तयार हो गया और आज को हम तोड़ाने रखेंगे क्योंकि इन रोटी को सिखने में आज थोड़ी दीज लगती है हई हई है आप कि आप और हम इसमें से थोड़ा थोड़ा आटा लेंगे इस तरीके से और इसको में इस तरीके से इंगियों से थोड़ा थोड़ा बढ़ाऊंगी इस तरीके से आतीले से ब disorders से हटा दवारते हुए हम रोटी बनाएंगी जादा दूर नहीं करेंगे में तो रोटी हमारी फर्ट जाती है और हम हमारी फटाती है ये से बनाएगे और इसे तो ये ने बाज़री नोटीifies Phraana इसी तरीके से हम जब वो रोटी चीख जाएगी जब दूसरी रोटी बनाएंगी और हम दूसरी रोटी के लिए आटा लेते हैं देखिया हमाई रोटी दर से भी शिख गई और हम इसको घही में शेकेंगे यहनी चूले के अंदर हमने रोटी पलट दी है उस साइड से शिख गई है और तब तक इस साइड से रोटी सिखेंगी हम दूसरी रोटी बना लेंगे और यह देखिया हमाई बाजरी की रोटी सिख गई है यह तरीके से हम दूसरी रोटी भी सेख लेंगे और हम जब दूसरा आटा लेते हैं तो हम थोड़ा थोड़ा पानी लगा के उसको हतेली से दुबारा गूत लेते हैं ताकि और अच्छे से रोटी बने यह हमारा घी है देसी गी जो कि हम इस चूले पर रखके गरम करें क्योंकि हम बाजरी की रोटी का चूर्मा बनाएंगे इसमें हमें घी ताहा हुआ चाहिए और यह देखिया हमाई दूसरी रोटी भी सीख गई गरम है और इसमें हम मीठा अपने टेस्ट के अनुसार डालेंगे और अब में इसमें गुड़ डाल रही हूँ यहां पे चाहे तो आप गुड़ की जगा सक्कर भी ले सकते हैं कि खांड भी ले सकते हैं लेकिन हम यहां पर गुड़ ले रहे हैं और अब में इसमें घी डाल रही हूँ कि और इसको अच्छी तरीके से मिला लूए हुआ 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 है कि देखिए हमारा चूर्मा बनके तैयार है और इस पर हम डालेंगे थोड़ा सा ओर देशी घी और हमने बाजरे की रोटी का चूर्मा बना दिया है और अगर हमारी रिसीपि आपको बहुत अच्छी लगयो तो हमें लाइक कमेंट से जरूर करें और विपिन जी आपकी कमेंट हमें बहुत अच्छे लगते हैं और आपका इस तरीके से प्यार जो है हमें बहुत खुसी देता है कि आपको हमारी बहुत चिंता है और हमारे वीडियो आपको जल्दी-जल्दी मिलती रहेंगी थैंक यू